दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel scholar English पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का वोकैब एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं, क्योंकि इन सेशंस का मकसद है आपकी वोकैब पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना। और ये जो वोकैब सेशंस हैं ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे वोकैब शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो हमारा सबसे पहला वर्ड है drop their guard. Drop their guard का मतलब होता है लापरवाही करना, किसी की कोई फिक्र नहीं करना, लापरवाही से कोई काम करना, उसे कहा जाएगा ड्रॉप देयर गार्ड। और ये एक ईडियम है। सिनोनिम इसका होता है केयरलेस, यानी कि जिसे कोई फिक्र नहीं होती, कोई परवाह नहीं होती, जो लापरवाह होता है उसे कहा जाएगा केयरलेस, जो कि हमारे ड्रॉप देयर गार्ड इस ईडियम का सिनोनिम है। For example, it is very crucial never to drop our guard against strangers, यानी कि अजनबियों के प्रति अपनी सतर्कता कभी न छोड़ना बहुत महत्वपूर्ण है, यानी कि उनके साथ हमेशा जो है वो सावधान रहना चाहिए, अलर्ट रहना चाहिए। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ड्रॉप देयर गार्ड इस ईडियम का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है प्लेग। प्लेग का मतलब होता है परेशान करना, किसी चीज़ से परेशान हो जाना, परेशानी होना हमें, उसे कहा जाएगा प्लेग। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है अफ्लिक्टेड या फिर टॉर्मेंटेड, यानी कि किसी चीज़ से परेशान हो जाना या फिर कोई चीज़ परेशान करना। अब एग्जाम्पल की हेल्प से देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the city has been plagued by heavy traffic and pollution, यानी कि जो शहर है वो ट्रैफिक और पोल्यूशन से जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो प्लेग इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसके साथ हम आगे जाएंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है बिकर। बिकर का मतलब होता है झगड़ा करना, छोटे मुद्दों पर झगड़ना, छोटी-छोटी बातों पर झगड़ना, यानी कि कोई बड़ा इशू नहीं होता है, जब छोटी-छोटी बातों पर झगड़ा किया जाता है उस कॉन्टेक्स्ट में जो है वो बिकर इस वर्ड का यूज़ किया जाता है झगड़े के लिए। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है स्क्वाबल या फिर आर्ग्यू, यानी कि झगड़ा करना, बहस करना। For example, the siblings bicker over who should do the dishes after dinner, यानी कि दो बहनें जो है वो इस बात पर लड़ रही थी कि खाने के बाद जो है वो बर्तन किसने साफ़ करने चाहिए। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो बिकर इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस पे यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है।
तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है पायलट। पायलट का मतलब होता है मार्गदर्शन करना, किसी को गाइड करना, किसी को सही रास्ता दिखाना, सपोर्ट करना, उन सब कॉन्टेक्स्ट में जो है वो पायलट इस वर्ड का यूज़ होता है। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है गाइडिंग या फिर नेविगेटिंग, यानी कि किसी को मार्गदर्शन करना, किसी को जो है वो सही रास्ता दिखाना, सही राह दिखाना। इस कॉन्टेक्स्ट में जो है वो गाइडिंग या फिर नेविगेटिंग का यूज़ होता है, जो कि हमारे पायलट का सिनोनिम है। अब अगर एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल इसका है the organisation is piloting a mentoring programme to support young entrepreneurs, यानी कि जो हमारे नए आने वाले एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं, उनको गाइड करने के लिए जो है वो ऑर्गेनाइजेशन ने एक मेंटरिंग प्रोग्राम रखा, यानी कि उनको मार्गदर्शित करने के लिए, उनको सही राह दिखाने के लिए, उनको जो है वो कुछ चीज़ें सिखाने के लिए उन्होंने मेंटरिंग प्रोग्राम रखा। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो पायलट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे जाएंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है ह्यू। ह्यू का मतलब होता है पहलू। ये जो वर्ड है वो किसी क्वालिटी या फिर कैरेक्टरिस्टिक को रेफर करता है जो कि किसी चीज़ में ऐड की जाती है। यानी कि जब भी कोई क्वालिटी या फिर कोई कैरेक्टरिस्टिक किसी चीज़ में ऐड होती है, यानी कि ओवरऑल जो है वो किसी पहलू को, किसी एस्पेक्ट को जो है वो ह्यू कहा जाता है। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है एस्पेक्ट, यानी कि पहलू। For example, the film maker skillfully use different hues in the movie, यानी कि जो फिल्म मेकर है उन्होंने अपनी मूवी में, उन्होंने अपनी जो फिल्म है उसमें जो है वो अलग अलग पहलुओं का यूज़ किया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ह्यू इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस पे यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है प्रोस्क्राइब। प्रोस्क्राइब का मतलब होता है निषिद्ध या फिर प्रतिबंध, कोई चीज़ बैन हो जाना, कम्प्लीटली बंद होना, उसे कहा जाएगा प्रोस्क्राइब। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है फॉरबिडन या फिर बैन, यानी कि कम्प्लीटली कोई चीज़ बंद होना, उस पर प्रतिबंध होना, रोक लगाई जाना। अब एग्जाम्पल की हेल्प से देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है the use of mobile phones in the examination hall is strictly proscribe, यानी कि मोबाइल फ़ोन्स का एग्जामिनेशन हॉल में यूज़ करना ये पूरी तरह से मना है, यानी कि बंद है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो प्रोस्क्राइब इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है रिबफ। रिबफ का मतलब होता है ठुकराना, किसी चीज़ को रूडली या फिर अप्रिय तरीके से ठुकराना, मना कर देना, उस कॉन्टेक्स्ट में जो है वो रिबफ का यूज़ किया जाता है।
और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है रिजेक्टेड या फिर रिफ्यूज़, यानी कि किसी को मना करना या फिर कोई चीज़ ठुकरा देना। For example, he rebuffed to sell unnecessary product, यानी कि उसने जो है वो अनावश्यक उत्पाद यानी कि अनावश्यक प्रोडक्ट को जो है वो बेचने से मना कर दिया, यानी कि बहुत ही रूडली या फिर अप्रिय तरीके से उसने जो है वो ऑफ़र ठुकरा दिया या फिर मना कर दिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो रिबफ इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है अबनॉक्शियस। अबनॉक्शियस का मतलब होता है अशोभनीय, आपत्तिजनक या फिर अप्रिय, यानी कि जिस चीज़ के होने से हमें कोई दिक्कत होती है, हमें वो चीज़ पसंद नहीं होती, अप्रिय होती है, उस कॉन्टेक्स्ट में जो है वो ऑब्नॉक्शियस इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ होता है। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है अनप्लेजेंट या फिर डिसअग्रीबल, यानी कि जिस चीज़, जो चीज़ हमें पसंद नहीं होती या फिर अशोभनीय होती है, हमारे लिए आपत्तिजनक होती है, जो हम पसंद नहीं करते, ऐसी कोई चीज़ उसे कहा जाएगा अनप्लेजेंट या फिर डिसएग्रीएबल। अब एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल इसका है the snake's sudden entry into the party made an obnoxious situation, यानी कि पार्टी में जो है वो सांप का अचानक से आ जाना ये जो है वो सबके लिए आपत्तिजनक हो गया था, अप्रिय सिचुएशन क्रिएट हो गई थी क्योंकि सबको डर लग रहा था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ऑब्नॉक्शियस इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है वेयरविदल। वेयरविदल का मतलब होता है वित्तीय साधन, किसी टास्क या फिर गोल को कंप्लीट करने के लिए, पूरा करने के लिए कोई साधन उपयुक्त होना, उसकी ज़रूरत पड़ना। स्पेशली वेयरविदल जो है ये ज़्यादातर पैसों के मामले में यूज़ किया जाता है, तो आप जो है वो पैसों के लिए इसका आ, मतलब कॉन्टेक्स्ट में इसका मतलब समझ सकते हैं। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है रिसोर्सेस या फिर मीन्स, यानी कि कोई साधन होना। For example, he lacked the wherewithal to overcome the challenges he faced, यानी कि उसके पास चुनौतियों को पार करने के लिए साधन की कमी थी, यानी कि कोई साधन नहीं था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो वेयरविदल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ करते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे आज के हमारे लास्ट वर्ड की ओर और जानेंगे कि हमारा लास्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा वर्ड है असेंडेंस। असेंडेंस का मतलब होता है उदय, किसी महत्वपूर्ण पद या फिर उच्च स्तर पर पहुंचने की क्रिया, यानी कि किसी चीज़ में बढ़ोतरी होना, कोई चीज़ जो है वो और ज़्यादा ग्रो होना, उस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो असेंडेंस इस वर्ड का यूज़ करते हैं।
ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है राइज। राइज का मतलब होता है उदय या फिर कोई चीज़ उच्च स्तर तक पहुंचना, किसी चीज़ में ग्रो होना, उस कॉन्टेक्स्ट में जो है वो राइज का यूज़ किया जाता है। अब अगर एग्जाम्पल देखें तो एग्जाम्पल इसका है the ascendance of digital media has revolutionise, यानी कि डिजिटल मीडिया ने उदय, डिजिटल मीडिया में जो उदय हुआ है उस, उसने जो है वो क्रांति ला दी है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो असेंडेंस इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. और अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ पर क्लिक करके वो पहले वाला वीडियो भी देख सकते हैं। Till then keep learning, thank you.